इस कहानी की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि जब पहली बार दुनिया में काइजू का हमला हुआ तो उसमें लाखों करोड़ों लोग मारे गए, क्योंकि काइजू बहुत ही विशालकाय जानवर होते थे जो पैसिफिक महासागर में मौजूद दो टेक्टोनिक प्लेटों के बीच की दरारों से आते हैं, क्योंकि ये दरारें दो आयामों को एक दूसरे से जोड़ती थी, जिससे विशालकाय एलियन हमारी दुनिया में आए। और जब 2013 में सबसे पहली बार काइजू ने सैन फ्रांसिस्को पर हमला किया तो आर्मी ने उसे मारने की कोशिश की, जिसमें उन्हें छह दिन लगे। लेकिन जब तक करोड़ों लोगों की जानें जा चुकी थी, लेकिन ये हमले होना बंद नहीं हुए और छह महीने बाद दूसरा एक और काइजू हमला हुआ और धीरे धीरे हमले बढ़ते गए, जिससे सभी समझ गए कि हमले अब रुकने वाले नहीं है और अब लोगों को एक ऐसे हथियार की ज़रूरत थी जो इन विशालकाय एलियंस को मार सके। इसीलिए दुनिया की सभी सरकारें एकजुट हो गई और अपनी सभी एडवांस टेक्नोलॉजी को मिलाकर विशालकाय रोबोट बनाए गए ताकि वो काइजू से लड़ सके, जिन्हें जेगरस कहा गया। लेकिन एक अकेला पायलट जेगरस के साथ मानसिक जुड़ाव नहीं बना पा रहा था, इसीलिए दो पायलट सिस्टम बनाया गया, जिसमें दोनों पायलट के दिमागों को मानसिक जुड़ाव से सिंक कर दिया जाता है, जिस प्रोसेस को ड्रिफ्टिंग प्रोसेस कहा गया, जिससे अब पायलट अच्छे से जेगरस को कंट्रोल कर पा रहे थे। देखते ही देखते ये जेगरस आसानी से काइजू को हराने लगे, जिससे काबिल पायलट सुपर हीरो बन गए। फिर अब हमें 2020 का सीन दिखाया जाता है, जहां हम येंसी और रोली नाम के जेगर पायलट को देखते हैं, जो किसी हीरो से कम नहीं थे, क्योंकि उन्होंने अभी तक चार काइजू को मार दिया था और अब वो पांचवें काइजू को मारने के लिए तैयार थे, जो सबसे बड़ा कैटेगरी थ्री का काइजू होता है, जिसका कोड नेम नाइफ हेड था। येंसी और रोली को उनके जेगर रोबोट जिप्सी डेंजर के साथ अटैच कर दिया जाता है और वो दोनों उस काइजू को मारने के लिए निकल पड़ते हैं, मगर मार्शल पेंटेकोस्ट उन्हें शहर के किनारे पर ही रहकर शहर की सुरक्षा करने को कहते हैं। लेकिन जब रोली रडार पर देखता है कि समुद्र में कुछ लोग नाव में फंसे हुए हैं तो मार्शल के ऑर्डर न मानकर उन्हें बचाने के लिए निकल जाते हैं। वही नाव पर फंसे हुए लोगों पर काइजू हमला करने ही वाला होता है, लेकिन तभी जिप्सी डेंजर वहां पहुंचकर उन्हें बचा लेते हैं और उस काइजू से लड़ने लग जाते हैं। वो काइजू पर जोरदार वार करते हैं और लेजर की मदद से उसे घायल कर देते हैं, जिससे उन्हें लगता है कि वो काइजू मर गया है। मार्शल उन पर गुस्सा करते हैं क्योंकि उन्होंने उसके ऑर्डर नहीं माने थे और उन्हें जल्दी से नाव लेकर वहां से निकलने को कहते हैं, लेकिन तभी वो काइजू वापस उन पर हमला कर देता है क्योंकि अभी मरा नहीं था। अचानक हुए हमले की वजह से जिप्सी रेंजर को संभलने का मौका नहीं मिलता और नाइफ हेड जेगर का एक हाथ तोड़कर रोली के भाई येंसी को पोर्ट से बाहर निकालकर मार देता है। इससे रोली बहुत दुखी हो जाता है। काइजू वापस से जेगर पर हमला करने लगता है, मगर किसी तरह रोली जेगर को कंट्रोल करके आर्क रिएक्टर की पूरी पावर से काइजू पर एक जोरदार वार करता है, जिससे वो काइजू खत्म हो जाता है।
लेकिन इससे बेस पर से सिग्नल कट हो जाता है, जिससे मार्शल और कंट्रोलर चॉय को लगता है कि वो मारे गए। फिर हमें तट पर एक आदमी और उसके बेटे को दिखाया जाता है, जो मेटल डिटेक्टर की मदद से बर्फ़ में दबी हुई चीज़ें ढूंढ रहे होते हैं। तभी रोली जेगर को कंट्रोल करके किसी तरह वहाँ ले आता है, मगर वो बुरी तरीके से घायल हो चुका था और अब रोली अपने भाई की मौत के बाद डिसाइड कर लेता है कि अब जेगर प्रोग्राम में काम नहीं करेगा। फिर हमें पाँच साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ काइजू के हमले बहुत ज़्यादा बढ़ चुके थे, क्योंकि अब काइजू अपने बचने के तरीके अपनाने लगे, जिसे जेगरस उनके सामने टिक नहीं पा रहे थे। इसीलिए मार्शल का जेगर प्रोग्राम बंद कर दिया जाता है और सभी देशों की सरकार तटीय दीवारों को बनाने का प्रोजेक्ट शुरू कर देती है, ताकि काइजू शहर में दाखिल ना हो। मार्शल सभी देशों की सरकारों से एक और मौका मांगते हैं, लेकिन उन्हें दूसरा मौका नहीं देते और जेगर प्रोग्राम को बंद करके उन्हें हांगकांग के बेस में शिफ्ट हो जाने के ऑर्डर दे देते हैं। मार्शल इससे बहुत गुस्सा होते हैं और वो फैसला करते हैं कि वो जेगर प्रोग्राम को अपने दम पर ही चालू रखेंगे और वो अपने नए बेस हांगकांग के लिए रवाना हो जाते हैं। वही हमें रोली को दिखाया जाता है जो कैलिफ़ोर्निया में चल रहे तटीय दीवार बनाने के लिए एक मजदूर की तरह काम कर रहा होता है, क्योंकि अब उसके पास कोई काम नहीं होता। लेकिन रात में काम खत्म होने के बाद सभी वर्कर को न्यूज़ से पता चलता है कि काइजू ने सिडनी में बनी तटीय दीवार को कुछ ही मिनटों में तोड़ दिया, जिससे सभी वर्कर बहुत हैरान होते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि इस दीवार को तोड़ना नामुमकिन है। तभी वहाँ मार्शल आ जाते हैं जो रोली को देखकर खुश होते हैं। वो रोली को बताते हैं कि मुझे तुम्हें ढूँढने में बहुत वक्त लगा और हमने तुम्हारे मार्क थ्री जेगर जिप्सी डेंजर को ठीक कर दिया है, इसीलिए हमें उसके लिए एक पायलट की ज़रूरत है। तो रोली उन्हें कहता है कि मैं दोबारा अपने दिमाग को किसी और के साथ नहीं जोड़ना चाहता, क्योंकि जब मेरा भाई मरा तो मैं उससे जुड़ा हुआ था और मैंने उसके दर्द को महसूस किया। तो मार्शल उसे कहते हैं कि दुनिया खत्म होने की कगार पर है, क्योंकि काइजू हमले बढ़ते जा रहे हैं और ये मामूली दीवारें उन्हें नहीं रोक सकती, इसीलिए यहाँ पर मरने से बेहतर है कि आप जेगर में एक सिपाही की मौत मरे। तो रोली भी मान जाता है और उसे हांगकांग में अपनी नई बेस में ले आते हैं, जहाँ मार्शल रोली को अपनी होनार मेंबर माको मोरी से मिलवाते हैं, जो मार्क थ्री रेस्टोरेशन प्रोग्राम की इंचार्ज थी, जिसने रोली के को पायलट उम्मीदवारों को चुना होता है, क्योंकि जेगर रोबोट को चलाने के लिए दो पायलट की आवश्यकता होती है। बेस के अंदर पहुँचने पर मार्शल उन्हें अपनी research टीम न्यूटन और हरमन से मिलवाते हैं। न्यूटन काइजू पर एक्सपेरिमेंट किया करता था और हरमन अपनी research से ये पता लगाने की कोशिश करता था कि अगला काइजू हमला कब होने वाला है। मार्शल रोली को बताते हैं कि अब चीज़ें बहुत बदल चुकी है, क्योंकि अब हम एक सेना नहीं बल्कि खुफिया संगठन बन चुके हैं और अब काइजू के हमले बढ़ने की वजह से हमारे बहुत से जेगर बर्बाद हो गए और अब हमारे पास सिर्फ़ चार जेगर ही बचे हैं, जिसमें से एक तुम्हारा जेगर है, जिसे अब पूरी तरीके से सही और अपग्रेड कर दिया गया। फिर माको उसे उसके जेगर के पास लेकर जाती है। रोली अपने जेगर को देखकर बहुत खुश होता है, क्योंकि उसने बहुत सालों में उसे देखा था। माको से बताती है कि तुम्हारा जेगर सबसे पावरफुल और नंबर वन मशीन बन चुका है। बेस में वापस आकर रोली मार्शल से पूछता है कि काइजू का अगला हमला कब होने वाला है तो मार्शल उसे बताते हैं कि अगला हमला एक हफ़्ते बाद होगा। फिर वो एक एक करके उसे बाकी के तीनों जेगर्स के बारे में बताते हैं, जिसमें पहले जेगर रोबोट का नाम क्रिम्सन टाइफो होता है, जो बहुत ही खतरनाक जंगी हथियार था, जिसके पायलट तीन भाई होते हैं, जिन्होंने सात बार बंदरगाह की रक्षा की थी। दूसरा जेगर चेर्नो अल्फ़ा होता है, जो सबसे भारी और सबसे पुराना जेगर था, जिसे शशा और एलेक्सिस नाम के माहिर पायलट चलाया करते हैं। फिर वो रोली को हेक से मिलवाते हैं, जो सालों से मार्शल के साथ काम करते थे। वो रोली और उसके भाई को अच्छे से जानते थे। मार्शल रोली को बताते हैं कि एर्क और इनका बेटा चक इस तीसरे जेगर स्ट्राइकर के पायलट हैं, जो बहुत ही खतरनाक मशीन है। रोली मार्शल से पूछता है कि हमारा मिशन क्या है तो मार्शल बताते हैं कि हम टेक्टोनिक प्लेटों के बीच बने पोर्टल से काइजू की दुनिया पर चौबीस सौ पाउंड का थर्मोन्यूक्लियर बम गिराएँगे, जो बहुत ही बड़ा धमाका होगा। इसीलिए तुम दो और जेगर के साथ उसकी हिफाजत करोगे और एक जेगर उस बम को खाई में फेंक देगा। तो रोली उन्हें कहता है कि हम पहले भी यह करके देख चुके हैं, लेकिन हम नाकाम रहे, क्योंकि इस पोर्टल के द्वार हमेशा बंद रहते हैं। तो मार्शल उसे कहते हैं कि मेरे पास एक प्लान है, इसीलिए तुम्हें तैयार रहना होगा। फिर मार्शल अपने रिसर्चर न्यूटन और हरमन के पास जाते हैं, जहाँ हरमन उन्हें अपनी रिसर्च के अनुसार बताते हैं कि सात दिनों के बाद तीन काइजू हम पर हमला कर सकते हैं और उन्हें एक होलोग्राम के थ्रू समझाता है कि हमारी और काइजू की दुनिया के बीच का जो पोर्टल है, वो काइजू के आने जाने पर खुलता है, इसीलिए हम इस बात का फ़ायदा उठा सकते हैं और उस वक्त हम इस गलियारे में जाकर वो न्यूक्लियर बॉम्ब फेंक सकते हैं। लेकिन न्यूटन ऐसा नहीं मानता और मार्शल से कहता है कि हमारे पास कोई सबूत नहीं कि वो पोर्टल कैसे खुलता है और ये सिर्फ़ एक भविष्यवाणी कर रहा है। फिर उन्हें काइजू का दिमाग दिखाते हुए बताता है कि काइजू का हिस्सा बहुत पुराना हो चुका है, इसीलिए अब इसका कुछ भाग ही ज़िंदा है, मगर मैं अभी भी इसके दिमाग से जानकारी हासिल कर सकता हूँ। उसी टेक्नोलॉजी की मदद से जिसका इस्तेमाल हम दो पायलट को आपस में जोड़ने के लिए करते हैं, और अगर मैं इसमें कामयाब हो गया तो मैं आपको बता पाऊँगा कि हम उस खाई में कैसे जा सकते हैं। हेर्क और मार्शल को आइडिया बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, क्योंकि इससे न्यूटन की जान को बहुत खतरा था, इसीलिए मार्शल उसे इस टेस्ट के लिए कोई भी सामान देने से मना कर देते हैं। वही माँ को रोली को उसके कमरे में लेकर जाती है और उसे बताती है कि मैं भी तुम्हारी तरह एक पायलट बनना चाहती थी, लेकिन मार्शल मुझे ऐसा नहीं करने देते मगर तुम्हें मेरे चुने गए उम्मीदवार ज़रूर पसंद आएँगे। फिर वहाँ से चली जाती है। अगले दिनों घड़ी आ जाती है जब रोली के लिए एक को पायलट चुनना था, इसीलिए माँ को मार्शल के पास आती है और उन्हें बताती है कि मैं भी उम्मीदवारों की लिस्ट में शामिल होना चाहती हूँ ताकि मैं रोली के साथ लड़ सकूँ। तो मार्शल उसे कहते हैं कि मैं पहले भी तुम्हें इसके लिए मना कर चुका हूँ। फिर टेस्ट स्टार्ट होता है जहाँ रोली माको के चुने गए उम्मीदवारों से लड़ने लगता है, लेकिन उन्हें बहुत जल्द हरा देता है। यह देखकर माको उसे लड़ने जाती है, जिससे रोली और माको के बीच टक्कर का मुकाबला होता है। यह देखकर रोली डिसाइड कर लेता है कि वही उसकी को पायलट बनेगी, लेकिन मार्शल इसके लिए मना कर देते हैं और रोली से कहते हैं कि तुम्हें अपने लिए किसी दूसरे उम्मीदवार को चुनना होगा। माको इससे बहुत सैड हो जाती है। रोली माको के पास जाकर उसे कहता है कि तुम कमाल की पायलट बन सकती हो, इसीलिए तुम्हें अपने हक के लिए लड़ना होगा, क्योंकि पायलट बनना ही तुम्हारा सपना है और ये ज़रूरी नहीं कि तुम हर बार मार्शल की बात मानो। और ऐसी क्या वजह है जो तुम्हें पायलट बनने नहीं दे रहे? लेकिन माको से कुछ नहीं बताती और अपने रूम में चली जाती है। वही न्यूटन खराब चीजों की मदद से काइजू के दिमाग को इंसानी दिमाग से जोड़ने की मशीन बना लेता है और जब वो खुद को काइजू के दिमाग के साथ जोड़ता है तो उसे काइजू की दुनिया के कुछ विजन्स दिखाई देते हैं, लेकिन इन सब की वजह से वो बेहोश हो जाता है। वही मार्शल जब लिफ्ट से नीचे जा रहे होते हैं तो उनकी नाक से खून निकलने लगता है, क्योंकि उन्हें एक बहुत ही खतरनाक लाइलाज बीमारी थी। उन्हें एहसास हो जाता है कि उन्हें माको को भी एक मौका देना चाहिए और वो माको के पास जाते हैं और उसे उसके बचपन का एक शूज़ देते हुए बताते हैं कि मैंने तुमसे सालों पहले एक वादा किया था कि मैं तुम्हें एक पायलट बनाऊँगा, मगर मैं डर रहा था, लेकिन मुझे अब एहसास हो गया है कि तुम इसके लिए तैयार हो। और अगले दिन जब वो वक्त आता है जब जिप्सी डेंजर जेगर को टेस्ट किया जाने वाला था, इसीलिए रोली पोर्ट में पहुँच जाता है और जब उसकी को पायलट के तौर पर वहाँ पर मार्को आती है तो उसे देखकर बहुत खुश होता है। फिर उन दोनों के मानसिक जुड़ाव की प्रक्रिया को स्टार्ट किया जाता है, जिसमें उन्हें यादों के सहारे एक दूसरे से जुड़ना होता है। रोली मार्को को बताता है कि तुम्हें अपनी बीती यादों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि इससे तुम यादों में फंस जाओगी। फिर इस प्रोसेस को स्टार्ट किया जाता है, जहाँ मार्को को अपने बचपन की सभी यादें दिखाई देने लगती है, लेकिन उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती, जिससे वो रोली के साथ अच्छे से जुड़ जाती है। तभी मार्शल को हरमन आकर बताता है कि न्यूटन ने खुद को काइजू के साथ जोड़ लिया है। तो फ़ौरन न्यूटन के पास जाते हैं, जहाँ न्यूटन की हालत काफ़ी खराब होती है। न्यूटन मार्शल को बताता है कि मैंने काइजू की दुनिया देखी और मुझे नहीं लगता कि काइजू अपनी भूख मिटाने के लिए इंसानों का शिकार कर रहे हैं, बल्कि वो तो हमारी इस दुनिया को।
उनके रहने के लिए तैयार कर रहे हैं और ये सब अपने मालिक के कहने पर कर रहे होते हैं। साथ ही वो मार्शल को ये भी बताता है कि ये काइजू अलग अलग ग्रहों पर जाकर वहाँ का सब कुछ हड़प लेते हैं और ये डायनासोर के समय भी हमारी दुनिया में आए थे, लेकिन उस वक्त का माहौल इनके रहने योग्य नहीं था। मगर अब ओजोन की कमी और कार्बन मोनोऑक्साइड की बढ़ोतरी की वजह से ये दुनिया उनके रहने योग्य बन चुकी है, इसीलिए वो अब दुनिया पर राज करना चाहते हैं। इसीलिए काइजू के मालिक ने पहले अपने मामूली प्यादों को भेजा ताकि वो हम जैसे कीड़ों यानी कि जेगरस को सामने से हटा सके। इसीलिए अब शिकारी काइजू हमारी दुनिया पर हमला करेंगे ताकि वो सब कुछ बर्बाद कर सके। तो मार्शल न्यूटन से कहते हैं कि मुझे काइजू के बारे में और जानकारी चाहिए ताकि हम उन्हें रोक सके। तो न्यूटन उन्हें कहता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि इसके लिए मुझे काइजू का ताजा दिमाग चाहिए जो मिलना बहुत मुश्किल है। तो मार्शल उसे कहते हैं कि तुम्हें काइजू का दिमाग मिल जाएगा। और वो न्यूटन और हरमन को बताते हैं कि काला बाजारी वाले लोग काइजू के पार्ट्स को कुछ ही घंटे में काट कर निकाल लेते हैं ताकि उन्हें ऊंचे दामों में बेच सके, जिनका लीडर हेनेबल चाउ है, जिससे मैंने एक डील की थी किसी वही हमारे इलाके में काइजू के पास निकाल सकता है, क्योंकि जब सरकार से हमें पैसे मिलने बंद हो गए तो मेरे पास कोई दूसरा उपाय नहीं था। इसीलिए न्यूटन को हेनेबल का एक कार्ड देते हुए बताते हैं कि तुम्हें उसके पास ही ताजा काइजू का दिमाग मिल सकता है, लेकिन वो आदमी भरोसे के लायक नहीं। वहीं जिप्सी डेंजर का अभी भी टेस्ट चल रहा होता है, लेकिन तभी रोली को अपने भाई की यादें दिखाई देने लगती है, जिससे उसका माको के साथ जुड़ाव टूट जाता है और माको अपने बचपन की यादों में खो जाती है, जिससे मार्शल और डेक के सभी लोग परेशान होते हैं, क्योंकि माको के डर की वजह से जेगर की लेजर एक्टिवेट हो गई थी, जिससे सभी डर कर वहाँ से निकलने लगते हैं। मगर चोई जेगर का कनेक्शन बंद करने की कोशिश करने लग जाता है। वही रोली भी माको के साथ जुड़ा होने की वजह से उसकी यादों को देख पाता है कि जब वो छह साल की बच्ची थी तो शहर में काइजू ने हमला किया था, जिससे उसके पेरेंट्स उस हादसे में मारे गए और वो काइजू माको को भी मारने की कोशिश कर रहा था, जिससे वो काफी डर गई थी। लेकिन तभी मार्शल वहां आकर उस काइजू को मार देते हैं, क्योंकि उस वक्त मार्शल जेगर के बहुत अच्छे पायलट थे और उस दिन के बाद से मार्शल ने ही माको को पाला था। वहीं चोई और चक मिलकर गिप्सी डेंजर की पावर को सक्सेसफुली ऑफ कर देते हैं, जिससे माको अपने ख्यालों से बाहर आ जाती है, मगर इससे बेहोश हो जाती है। मार्शल इन सभी की वजह से माको पर बहुत गुस्सा होते हैं और चक मार्शल से उन दोनों के बारे में बुराई करने लग जाता है और जब वो बाहर आता है तो माको की बेइज्जती करने लगता है। वो रोली से कहता है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड ठुमके लगाने से ज्यादा कुछ नहीं कर सकती। इससे रोली को गुस्सा आ जाता है और वो चक पर अटैक करने लग जाता है और माको से माफी मांगने को कहता है, लेकिन ऐसा नहीं करता, जिससे रोली उसे बहुत मारता है। तभी मार्शल और हेक भी वहां जाते हैं, जो उन दोनों की लड़ाई रुकवा देते हैं और हेर्क अपने बेटे पर गुस्सा करते हैं, क्योंकि उन्हें पता था कि चक बहुत ही घमंडी है, इसीलिए उसने लड़ाई की शुरुआत की होगी।
मार्शल माको और रोली से अकेले में बात करते हैं और वो माको को को पायलट पद से हटा देते हैं। रोली मार्शल को समझाता है कि पहले मेरा जुड़ाव टूटा था, लेकिन मार्शल उसकी बात नहीं सुनते। वहीं न्यूटन हांगकांग में हनीबल चाओ के खुफिया अड्डे में पहुंच जाता है, जहां वो काइजू के बहुत सारे जिंदा बॉडी पार्ट्स देखता है, जिससे वो बहुत हैरान होता है क्योंकि वो पार्ट्स बहुत ही रेयर थे। और जब वो हनीबल चाओ से मिलता है तो वो देखता है कि वो एक पंजाबी है, लेकिन वो बहुत ही आइडियल किस्म का इंसान होता है। न्यूटन चाओ को बताता है कि मुझे काइजू का ताज़ा दिमाग चाहिए, तो चाओ उसे कहता है कि काइजू के सर की चमड़ी बहुत मोटी होती है, इसीलिए उसे काटते काटते दिमाग सड़ जाता है। जिससे न्यूटन उसे बताता है कि हम दोनों अच्छे से जानते हैं कि डायनासोर की तरह काइजू के पास भी दो दिमाग होते हैं, क्योंकि उनका शरीर बहुत बड़ा होता है, इसीलिए मुझे वो दूसरा वाला दिमाग चाहिए, क्योंकि मैं जान चुका हूँ कि काइजू के साथ कैसे जुड़ा जा सकता है। हनीबल जब न्यूटन की आंखें देखता है तो उसे विश्वास हो जाता है कि वो सच बोल रहा है। इससे वो बहुत डर जाता है क्योंकि सालों पहले उसने भी ऐसा ही किया था, जिसका अंजाम बहुत बुरा हुआ। और वो न्यूटन को कहता है कि जब दो पायलट यादों के साथ जुड़ते हैं तो कनेक्शन दो तरफा होता है, इसीलिए काइजू तुम्हें ढूंढने जरूर आएंगे, क्योंकि उन्हें लगता है कि तुम भी एक काइजू हो, इसलिए वो खुद को बचाने के लिए उसे अपने अड्डे से बाहर निकाल देता है। वहीं चोई को टेक्टोनिक प्लेटों के बीच की खाई से दो काइजू के निकलने के संकेत मिलते हैं, जो अब तक के सबसे बड़े कैटेगरी फोर के काइजू होते हैं। इससे सभी घबरा जाते हैं। मार्शल रोली और माको को छोड़कर बाकी तीन जेगर को उनसे लड़ने के लिए भेज देते हैं। रोली और माको इससे उदास होते हैं। तीनों जेगर जब वहां पहुंचते हैं तो मार्शल स्ट्राइकर को पीछे किनारे पर ही रहकर सिटी की हिफाजत करने को कहते हैं, क्योंकि वो कुछ भी उन्हें नहीं खो सकते थे, क्योंकि स्ट्राइकर जेगर के अंदर ही वो पच्चीस सौ पाउंड का बॉम्ब था। चेर्नो, अल्फा और क्रिम्सन टाइफू जेगर उन दोनों काइजू से लड़ने लग जाते हैं, लेकिन वो काइजू बहुत ही चालाक और बड़े होते हैं, जो उन दोनों जेगर पर भारी पड़ रहे थे। इसीलिए क्रिम्सन टाइफू अपने स्पेशल हथियार से उन काइजू पर अटैक करने लगते हैं, लेकिन वो काइजू पायलट के पोर्ट पर अटैक करके क्रिम्सन टाइफू को पूरी तरीके से खत्म कर देते हैं। यह देखकर चेर्नो और अल्फा उन काइजू से लड़ने लग जाते हैं, लेकिन वो काइजू अपने लिक्विड से अल्फा जेगर पर अटैक करता है, जिससे उनकी बॉडी जल जाती है, लेकिन फिर भी वो हार नहीं मानते। यह देखकर स्ट्राइकर पायलट हर्क और चक उनकी मदद के लिए जाने लगते हैं, लेकिन मार्शल उन्हें ऐसा करने से मना करते हुए कहते हैं कि तुम्हें वो बम खाई में लेकर जाना है, मगर उनकी बात नहीं मानते क्योंकि उन्हें मरता हुआ नहीं देख सकते थे और उनकी मदद करने जाते हैं। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और वो दोनों काइजू एक साथ मिलकर चेर्नो अल्फा को पानी में डुबोकर।
उसके दोनों पायलट को मार देते हैं। स्ट्राइकर भी वहाँ पहुँच जाता है और उन दोनों काइजू को खत्म करने के लिए अपने स्पेशल मिसाइल से उन पर अटैक करने लगते हैं। ये देखकर गोरिल्ला काइजू अपनी लाइटिंग पावर से पूरे हांगकांग की बिजली उड़ा देता है, जिससे स्ट्राइकर जेगर भी बंद हो जाता है और अब जेगर बेस की बिजली भी चली जाती है। मार्शल चोई को वापस से सिस्टम स्ट्राइक ऑन करने को कहते हैं तो चोई उन्हें बताता है कि सारे जेगर डिजिटल है, इसीलिए सिस्टम को रीसेट करने में दो घंटे लग जाएँगे। तो रोली उन्हें बताता है कि मेरा जेगर जिप्सी डिजिटल है, वो परमाणु शक्ति से चल सकता है। तो मार्शल उन्हें जाने की परमिशन दे देते हैं। वहीं वो दूसरा काइजू हांगकांग में न्यूटन की तरफ़ बढ़ने लग जाता है। न्यूटन इससे काफ़ी डर जाता है और उस काइजू से बचने के लिए पब्लिक बंकर में लोगों के साथ छिप जाता है। वहीं वो गोरिल्ला काइजू स्ट्राइकर को मारने वाला होता है, लेकिन तभी जिप्सी वहाँ पहुँच जाता है और उस काइजू से फाइट करने लग जाता है। वो उससे लड़ते लड़ते सिटी में पहुँच जाते हैं, जहाँ माको और रोली बड़ी चालाकी से उस काइजू पर अटैक करने लग जाते हैं और उसे संभालने का मौका ही नहीं देते। मगर वो काइजू उनके जेगर को पकड़ लेता है, लेकिन अपने लेजर वेपन की मदद से उस काइजू को पूरी तरीके से मार देते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ काइजू को न्यूटन की लोकेशन का पता चल जाता है, इसीलिए उस पब्लिक बंकर को तोड़कर न्यूटन को चेक करने लगता है। तभी जिप्सी जेगर वहाँ पहुँच जाता है और उस काइजू पर शिप से जोरदार वार करते हैं, लेकिन वो काइजू अपनी पूंछ से उन्हें रोक लेता है और छिपकर उन पर अटैक करने लगता है, क्योंकि अब काइजू जेगर को हराना अच्छी तरीके से सीख गए थे। लेकिन रोली काइजू की चाल को समझ जाता है, इसीलिए जब काइजू उस पर अटैक करने लगता है तो उसके वार से बच जाते हैं और उस पर ही पलटवार कर देता है, लेकिन उन्हें गिरा देता है और उन पर अपने लिक्विड से अटैक करने लगता है, लेकिन उसके लिक्विड से बच जाते हैं और रोली उस काइजू की पूंछ को पकड़कर कूलेंट की मदद से उसकी पूंछ को तोड़ देता है, जिससे गुस्सा होकर वो काइजू अपने पंख को एक्टिवेट करके पूरे जिप्सी रोबोट को आसमान की गहराइयों में लेकर जाने लगता है, जिससे उनकी ऑक्सीजन बहुत कम होने लग जाती है और रोली को बचने का कोई तरीका नज़र नहीं आता, क्योंकि अब उनका लेजर वेपन सिस्टम बर्बाद हो गया था। माको से बताती है कि हमारे पास एक नया अपग्रेड है और वो जेगर के तलवार सिस्टम को एक्टिवेट कर देती है, जिससे उस काइजू के दो टुकड़े कर देते हैं, लेकिन इससे जिप्सी तेज़ी से नीचे गिरने लग जाता है, लेकिन वो ज़मीन पर गिरने से पहले अपने जेट बूस्टर को ऑन कर लेते हैं, जिससे वो सेफली नीचे लैंड कर जाते हैं। मार्शल और बाकी लोग उनके इस कारनामे को देखकर बहुत खुश होते हैं और मार्शल उन दोनों की तारीफ़ करते हैं, लेकिन तभी मार्शल की बीमारी की वजह से उनकी नाक से खून निकलने लग जाता है। वहीं चाओ के आदमी न्यूटन के लिए जब काइजू का दिमाग निकालने के लिए उसके पेट में जाते हैं तो देखते हैं कि उसका दूसरा दिमाग खराब हो चुका है, लेकिन तभी उन्हें पेट में हलचल महसूस होती है क्योंकि वो काइजू प्रेग्नेंट था, इसीलिए उसका बच्चा बाहर निकलकर उन्हें मारने आने लगता है, जिससे सभी वहाँ से भागने लग जाते हैं। लेकिन वो काइजू पूरी तरीके से विकसित न होने की वजह से नाल में ही लपट कर मारा जाता है। चाओ न्यूटन के पास आता है और उसे कहता है कि मुझे तो पहले ही पता था कि यह ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह पाएगा, और उस काइजू के बच्चे पर चाकू से वार करके चेक करता है, लेकिन वो काइजू का बच्चा अभी भी जिंदा होता है और वो चाओ को निगल कर उसे मार डालता है। इससे न्यूटन काफी डर जाता है, लेकिन अब वो काइजू पूरी तरीके से मर चुका था। वही रोली मार्शल से कहता है कि आप इतने ज्यादा बीमार थे लेकिन आपने कभी मुझे बताया नहीं। तो मार्शल उसे बताते हैं कि जब शुरुआत में हमने जल्दबाजी में पहला मार्क वन जेगर बनाया तो हमने उससे निकलने वाली रेडिएशन पर ध्यान नहीं दिया, जिससे मैंने काफी मिशन किए और कई महीनों तक मेरी बीमारी का पता नहीं चला। और आखिरी बार जब मेरा एक साथी मारा गया तो मैंने अकेले ही जेगर चलाया, जिससे मेरी हालत बहुत खराब हो गई। और डॉक्टर ने कहा कि अगर मैंने फिर कभी जेगर चलाया तो मैं कभी बच नहीं पाऊंगा। और यहाँ सिर्फ हम दोनों ही हैं जिसने अकेले जेगर को चलाया है, क्योंकि तुमने भी अपने भाई के मरने के बाद जेगर को किनारे लाया था, इसीलिए मैंने तुम्हें वापस से इस मिशन में शामिल किया। तभी उन्हें चोय का मैसेज आता है और उन्हें बताता है कि दो और काइजू खाई से बाहर आ गए हैं, लेकिन वो शहर की तरफ नहीं बढ़ रहे बल्कि वो खाई की हिफाजत कर रहे हैं, क्योंकि वो समझ गए थे कि मार्शल का खाई के पोर्टल को बर्बाद करने का प्लान था। ये देखकर मार्शल चोई से कहते हैं कि हमें अपने मिशन को किसी भी हाल में पूरा करना होगा और वो जिप्सी और स्ट्राइकर जेगर को तैयार करने को कहते हैं। वहीं न्यूटन उस बेबी काइजू का दिमाग खराब होने से पहले इंसानी दिमाग से जोड़ने की तैयारी कर लेता है। इस बार हरमन भी उसकी मदद करता है और वो दोनों जेगर पायलट के साथ में काइजू के साथ जुड़ जाते हैं, जिससे वो देखते हैं कि खाई से सिर्फ काइजू ही बाहर या अंदर जा सकते हैं और उनके जाने पर ही खाई का पोर्टल खुलता है। और वो ये बात मार्शल को बताने के लिए बेस की तरफ निकल जाते हैं। वहीं मार्शल अब हेग की जगह स्ट्राइकर में जाने की तैयारी करते हैं, क्योंकि लड़ाई में हेग का एक हाथ बहुत ज्यादा घायल हो चुका था। मार्शल एक बहुत जोरदार स्पीच देते हैं जिससे सभी में जोश आ जाता है और सभी काम में लग जाते हैं और बहुत जल्दी दोनों जेगर रोबोट को मिशन के लिए तैयार कर देते हैं। स्ट्राइकर और जिप्सी जेगर को खाई की तरफ लेकर जाया जाता है। खाई के पास पहुंचने पर उन्हें पानी में उतारा जाता है, जहां जमीन के सहारे आगे बढ़ने लगते हैं ताकि मार्शल अपने स्ट्राइकर जेगर में लगा 2500 पाउंड का बम खाई में फेंक दे। इसीलिए वो खाई में कूदने लगते हैं, लेकिन तभी वहां बेस पर न्यूटन और हरमन पहुंच जाते हैं, जो उन्हें बताता है कि खाई में कूदने से कुछ नहीं होगा क्योंकि पोर्टल सिर्फ काइजू के कोर से ही खुलती है।
इसीलिए आपको काइजू की दुनिया में जाने के लिए काइजू की लाश के साथ नीचे जाना होगा। तभी खाई से तीसरा काइजू भी बाहर निकलने लगता है, जो अब तक का सबसे बड़ा और तेज काइजू होता है, जो तेजी से मार्शल के जेगर पर हमला करने लगता है, जिससे मार्शल का जेगर खराब होने लग जाता है। जिप्सी जेगर भी उनके पीछे ही होता है, जो बाकी के दो काइजू के साथ लड़ने लग जाता है, लेकिन वो जेगर भी बुरी तरीके से खराब होने लगता है, क्योंकि काइजू उनका एक हाथ और पैर को बुरी तरीके से तोड़ने लगते हैं। मगर फिर भी जिप्सी एक एक करके उन दोनों काइजू को मार देते हैं, मगर वो विशालकाय काइजू अभी भी ज़िंदा होता है, जो लगातार मार्शल के जेगर पर अटैक कर रहा होता है, जिससे उनका जेगर काफी डैमेज हो गया था। इससे वो समझ जाते हैं कि इस काइजू को नहीं रोक पाएंगे, इसीलिए रोली और माको से कहते हैं कि हमें इस काइजू को मारने के लिए थर्मोन्यूक्लियर बॉम्ब को ब्लास्ट करना होगा और तुम्हारा जेगर एक जीता जागता न्यूक्लियर बॉम्ब है, क्योंकि वो न्यूक्लियर पावर से चलता है, इसीलिए हम रास्ता साफ करते हैं और तुम अपने जेगर की मदद से खाई को बर्बाद कर देना। माको इससे बहुत दुखी हो जाती है तो मार्शल उसे कहते हैं कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा और उन न्यूक्लियर बॉम्ब को ऑन कर देते हैं, जिससे एक बहुत जोरदार धमाका होता है। लेकिन वो काइजू अभी भी जिंदा होता है, इसीलिए रोली जेगर की फुल पावर के साथ उस काइजू पर हमला करके उसे अपने साथ नीचे खाई में ले जाते हैं, जिससे खाई का दरवाजा उस काइजू के कोट की वजह से खुल जाता है। लेकिन वो काइजू बुरी तरीके से उनके जेगर को बर्बाद कर रहा था, इसीलिए रोली आर्क रिएक्टर की मदद से उस काइजू को पूरी तरीके से खत्म कर देते हैं। मगर इससे जिप्सी जेगर रोबोट बहुत डैमेज हो गया था, जिससे माँ को ऑक्सीजन बहुत कम होने की वजह से बेहोश हो जाती है और अब वो खाई के अंदर काइजू की दुनिया में पहुंच जाते हैं। इसीलिए रोली माको को अपनी ऑक्सीजन देकर पोर्ट से बाहर निकाल देता है और वो खुद अकेले ही न्यूक्लियर बॉम्ब को ऑन करके एन मौके पर जिप्सी जेगर से निकल जाता है, जिससे काइजू की दुनिया में एक जोरदार धमाका होता है और वो खाई पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती है। बेस पर सभी इससे बहुत खुश होते हैं, मगर वो देखते हैं कि माको का पोर्ट बाहर आ गया है, लेकिन रोली वापस नहीं आया था। माको इससे काफी दुखी हो जाती है। तभी रोली का पोर्ट भी बाहर आ जाता है, मगर वो कम ऑक्सीजन की वजह से मर गया था, जिससे माको बहुत दुखी हुई रोने लग जाती है, क्योंकि उसे प्यार करने लगी थी। तभी रोली भी अपनी आंख खोल देता है, क्योंकि वो मरने का नाटक कर रहा था, जिससे वो दोनों खुश होते हैं, क्योंकि उन्होंने दुनिया को काइजू के खतरों से बचा लिया था। और अब हेलीकॉप्टर उन्हें लेने के लिए आ जाते हैं और यहीं पर यह मूवी एंड हो जाती है। और गाइस अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो एंड स्क्रीन पर क्लिक करके आप इस वीडियो को भी वॉच कर सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.